नमस्कार दोस्तों, please subscribe Online Study Kingdom channel and press all notification bell icon to get new video updates. Thank you.
नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जैसा कि आप देख रहे होंगे घटना चक्र करंट क्विज का जो है समसामयिक बेस पे जो है ये हमारा करंट अफेयर्स का जो है सीरीज चल रहा है, जो कि एमसीक्यूज बेस्ड प्लस महत्वपूर्ण टू द पॉइंट नोट भी डिस्क्रिप्शन में आपको आंसर के देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ सभी वीडियो की PDF जो है आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। PDF के लिए डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram channel के लिंक जो है आपको मिल जाएगी, आप जा कर के वहाँ से विजिट कर सकते हैं और PDF जो है फ्री ऑफ कॉस्ट में डाउनलोड करके अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। तो ये हमारा अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य का दूसरा भाग है, जो कि लास्ट भाग होगा, क्योंकि हम पच-, बीस क्वेश्चन जो है कर चुके हैं, लगभग चालीस से बयालीस क्वेश्चन है इसमें। ठीक है, तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सीरीज चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है इक्कीस। हाल ही में इंडोनेशिया के किस द्वीप पर माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी विस्फोट हुआ, जो पिछले कुछ वर्षों से निष्क्रिय था? The correct answer is option number B, Sumatra द्वीप। सुमात्रा द्वीप कहाँ पे है? तो ये इंडोनेशिया में स्थित है। ठीक है, तो इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप पर स्थित ज्वालामुखी में जो है विस्फोट हुआ है। कब हुआ है? अगस्त 2020 में सुमात्रा द्वीप में। ज्वालामुखी की अगर बात की जाए तो माउंट सिनाबुंग एक सक्रिय ज्वालामुखी है। 400 वर्षों तक निष्क्रिय रहने के बाद वर्ष 2010 से फिर से ये जो है सक्रिय हो गया है। विशेष बात इसमें क्या है कि विस्फोट के दौरान इसके राख का विस्तार कई हजार, ठीक है, कई हजार हुए हैं। ठीक है, और बात करते हैं क्वेश्चन 22। क्वेश्चन 22 है, भारत द्वारा मालदीव की अडू एटॉल में कुल कितने इको पर्यटन क्षेत्र विकसित करने का अनुबंध किया है? The correct answer is option number B, 5। ठीक है, कितने इको पर्यटन होंगे? 5। भारत द्वारा मालदीव की अडू एटॉल में इको पर्यटन विकसित करने का अनुबंध कब किया गया? 10 अगस्त 2020 को। अनुबंध पर हस्ताक्षर की बात की जाए तो मालदीव में भारतीय उच्चायुक्त संजय सुधीर कुमार एवं मालदीव के विदेश सचिव अब्दुल गफूर मोहम्मद द्वारा। उद्देश्य की अगर बात की जाए तो उद्देश्य जो है स्थानीय द्वीपीय समुदायों के लाभ के लिए उच्च प्रभाव वाली संपत्ति विकसित करना। विशेष बात क्या है? यह eco tourism zone high impact community development project के तहत क्रियान्वित किया जा रहा है। इस परियोजना के तहत मालदीव को 5.5 मिलियन डॉलर का सहयोग जो है अनुदान प्राप्त होगा। साथ ही साथ इससे पर्यटन उद्योग को बढ़ावा मिलेगा तथा रोजगार भी सृजन होगा।
Now the question number 23, सितंबर 2020 में जारी वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? The correct answer is option number B 105, एक सौ पाँचवां स्थान जो है वो वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में इंडिया का है। ठीक है, इसमें जो महत्वपूर्ण बात ये होती है कि वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक जारी कौन करता है? ये जारी करता की अगर बात की जाए तो फ्रेजर इंस्टीट्यूट जो कि वैंकूवर कनाडा में स्थित है, इसके द्वारा जो है ये रिपोर्ट जारी की गई है। भारत का सहयोगी संस्थान की अगर बात की जाए तो सेंटर फॉर सिविल सोसाइटी नई दिल्ली जो कि एक एनपीओ है। ठीक है, रिपोर्ट में शामिल कुल देशों की बात की जाए तो 162 हैं। तो इसमें देखिए जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि इंडिया की जो रैंकिंग है वो कितनी है, तो इंडिया की जो रैंकिंग है वो 105 है। ठीक है, कितनी रैंकिंग है इंडिया की? रैंकिंग जो है 105 है। पहले स्थान पर कौन सा ये याद रखना है, हांगकांग है। और सबसे निचले स्थान पर कौन सा है तो वो है आपका वेनेजुएला। ठीक है, सबसे निचले पायदान पर वेनेजुएला, सबसे नंबर 1 पर हांगकांग, और इंडिया की रैंकिंग कितनी है 105। ठीक है, वहीं पे वर्ष 2019 में अगर बात की जाए तो रैंकिंग जो थी वो 79 थी। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कितना डिफरेंस है। नाउ क्वेश्चन नंबर 24, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र के लिए उड़ान भरने वाले एक अमेरिकी व्यावसायिक मालवाहक अंतरिक्ष यान का नाम किस पूर्व महिला अंतरिक्ष यात्री के नाम पर रखा गया है? The correct answer is option number A, Kalpana Chawla. Kalpana Chawla के नाम पर अमेरिकी व्यावसायिक मालवाहक अंतरिक्ष यान का नाम रखा गया है। 8 सितंबर 2020 को अमेरिकी वैश्विक एरोस्पेस एवं रक्षा प्रौद्योगिकी कंपनी नॉर्थ्रोप ग्रुम्मन ने घोषणा की कि कंपनी के एन जी फोर्टीन साइजन अंतरिक्ष यान का जो है नाम कल्पना चावला के नाम पर यस यस कल्पना चावला रखा जाएगा। उद्देश्य की अगर बात की जाए तो मानव अंतरिक्ष उड़ान में उनके प्रमुख योगदानों को याद करना है। ठीक है, और इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है क्या है कि कल्पना चावला की अगर बात की जाए तो अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं। कौन? कल्पना चावला। इनकी जो मृत्यु हुई थी वर्ष 2003 में कोलंबिया नामक स्पेस शटल जो कि यूएसए की है, क्रैश लैंडिंग होने के कारण। नाउ क्वेश्चन नंबर 25, हाल ही में संपन्न हुए छठवें वृक्ष, ठीक है, छठवें वृक्ष पर्यावरण मंत्रियों की सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की है?
तो गाइस जो इसका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, रसिया ने। ठीक है, छठवां ब्रिक्स पर्यावरण मंत्री सम्मेलन कब हुआ? 30 जुलाई 2020 को। अध्यक्षता किसने की? रूस के द्वारा, मास्को से वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से। अगर वृक्ष की बात की जाए तो वृक्ष में कौन कौन सी कंट्री है? बी आर आई सी एस, ठीक है, ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। ठीक है, भारतीय प्रतिनिधित्व की अगर बात की जाए तो भारत के जो प्रतिनिधित्व किए थे ये थे प्रकाश जावड़ेकर, जो कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं। और इसका जो सातवां यानी छठा जो वृक्ष पर्यावरण मंत्री सम्मेलन हुआ कहाँ हुआ? रसिया में। ठीक है, और इसकी अध्यक्षता रसिया ने की थी, लेकिन जो सातवां होगा वो होगा इंडिया में। ठीक है, भारत के द्वारा जो है इसकी अध्यक्षता की जाएगी सातवें वृक्ष सम्मेलन की, जो कि 2021 में होगा। भारत द्वारा वायु गुणवत्ता सूचकांक निगरानी कार्यक्रम का प्रारंभ वर्ष 2015 से 10 शहरों में। भारत द्वारा राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम की अगर बात की जाए तो वर्ष 2019 से प्रारंभ है। नाउ क्वेश्चन नंबर 26, संयुक्त राज्य अमेरिका दैट यूएसए में विदेशी एजेंट के रूप में पंजीकृत होने वाली भारत की पहली राजनीतिक पार्टी कौन सी है? भारत की पहली राजनीतिक पार्टी कौन सी है विदेशी एजेंट के रूप में पंजीकृत होने वाली? कहाँ पे? यूएसए में। The correct answer is option number B, Bharatiya Janata Party. ठीक है, कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट अगर बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी यूएसए में विदेशी एजेंट के रूप में पंजीकृत होने वाली पहली भारतीय राजनीतिक पार्टी है। पंजीकरण की तिथि 27 अगस्त 2020। संबंधित भारतीय राजनीतिक दल that is Bharatiya Janata Party. पंजीकृत होने वाले यूएसए में बीजेपी का संगठन की अगर बात की जाए तो ओवरसीज फ्रेंड्स ऑफ बीजेपी, ठीक है, ओएफ बीजेपी। संबंधित अधिनियम की अगर बात करें तो विदेशी एजेंट्स पंजीकरण अधिनियम के अंतर्गत जो है इसका रजिस्ट्रेशन जो है रजिस्टर्ड की गई है। और बात करते हैं कि जो foreign agency registration act that is जो फारा एक्ट 1938 का, तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका में विदेशी प्रभाव तथा राष्ट्रीय सुरक्षा हेतु खतरों की पहचान करने के लिए एक महत्वपूर्ण अधिनियम है। इस अधिनियम को 1938 में लागू किया गया था। इस अधिनियम के अंतर्गत विदेशी एजेंटों को अमेरिकी जस्टिस डिपार्टमेंट के तहत पंजीकरण कराना तथा अपनी गतिविधियों को जनता के सामने बताना जो है वो अनिवार्य है। विशेष बात क्या है, इससे विशेष क्या प्रभाव होगा कि यूएसए के आगामी चुनाव के दौरान ओएफ बीजेपी के सदस्य संगठनात्मक सहयोग नहीं कर सकते हैं। ऐसा करने पर इसे अमेरिकी चुनाव में विदेशी हस्तक्षेप के रूप में देखा जाएगा। ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर 27, अगस्त 2020 में किस देश के रक्षा विभाग द्वारा unidentified aerial phenomena task force that is UAPTF की स्थापना की गई?
Most important question, the correct answer is option number A, संयुक्त राज्य अमेरिका। स्वीकृति की स्थापना की जो स्वीकृति है कब? 4 अगस्त 2020 को। स्वीकृति प्रदानकर्ता डेविड एल नर्विस्ट रक्षा उप सचिव। तो देखिए जो इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्थापना जो की गई है ये किस देश के रक्षा विभाग के द्वारा, ये इंपॉर्टेंट बात है कि संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। तो इसमें ये बात याद रखना, संयुक्त राज्य अमेरिका संबंधित देश और उक्त टास्क फोर्स की नेतृत्वकर्ता की अगर बात की जाए तो संयुक्त राज्य अमेरिका की नौसेना। अब ये उद्देश्य की अगर बात करें तो टास्क फोर्स का जो उद्देश्य है unidentified aerial phenomena that is UAP की प्रकृति एवं उत्पत्ति से संबंधित रक्षा विभाग की समझ में जो है वो सुधार करना है, ठीक है। तो याद रखना इतना है कि संबंधित जो देश है वो कौन सा है, तो वो है आपका अमेरिका, ठीक है। Now the question number 28, अगस्त 2020 में किस द्वीपीय देश ने पर्यावरणीय आपातकाल की घोषणा की? Most most important question, the correct answer is, what is correct answer? The correct answer is option number A, Mauritius, ठीक है। मॉरिशस में जो है पर्यावरणीय आपातकाल की घोषणा की गई। घोषणा की जो तिथि है 7 अगस्त 2020। घोषणा करता वहाँ के जो प्रधानमंत्री है मॉरिशस के कौन है? प्रविंद जगन्नाथ, ठीक है, उन्होंने घोषणा की। कारण क्या है घोषणा करने का? तो कारण जो बताया गया है वो है जापान की नागासाकी शिपिंग कंपनी की तेल टैंकर एम बी वाशी वाकाशियो के मॉरिशस के दक्षिण पूर्वी तट पर कोरल रीफ में फंसने के कारण होने वाला तेल रिसाव। Now the question number 29, हाल ही में किस देश ने 1971 के युद्ध में शहीद भारतीय सैनिकों के लिए स्मारक बनाने का निर्णय लिया है? The correct answer is option number B, Bangladesh. Now the question number 29, हाल ही में किस देश ने 1971 के युद्ध में शहीद भारतीय सैनिकों के लिए स्मारक बनाने का निर्णय लिया है? What is correct answer? The correct answer is option number B, Bangladesh. और ये जो स्मारक जो बनाया जाएगा तो इसका जो स्थल है वो आशुगंज ब्राह्मणबारिया जिला में। उद्देश्य 1971 के बांग्लादेश मुक्ति युद्ध में शहीद भारतीय सैनिकों के सम्मान के लिए है। स्मारक के लिए आवंटित जो भूमि है 3.5 एकड़ की है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, ये याद रखना है कि किस कंट्री में जो है ये निर्णय लिया गया है, तो ये बांग्लादेश के, ठीक है। ना तो क्वेश्चन नंबर 30, सितंबर 2020 में शंघाई सहयोग संगठन की विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक का आयोजन कहाँ हुआ है? अभी आपने देखा जो ब्रिक्स का था पर्यावरण वाला वो कहाँ हुआ था? रसिया में, ठीक है। उसका जो सातवां होगा इंडिया में होगा। ये क्वेश्चन है आपका एस सी ओ शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की बैठक की बात की जा रही है, तो ये कहाँ पर जो है आयोजन हुआ है? सितंबर 2020 में। What is the correct answer? The correct answer guys ऑप्शन नंबर डी मास्को में। ठीक है, कहाँ पे हुआ है? मास्को में। और एससीओ की प्रथम और द्वितीय बैठक का आयोजन वर्ष 2018 में बीजिंग चाइना में हुआ था, 19 में किर्गिस्तान गणराज्य में। ठीक है, बिश्केक। एससीओ में जो शामिल देश हैं, इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि एससीओ में जो शामिल देशों की संख्या वो आठ है। कौन कौन से हैं? तो भारत, पाकिस्तान, चाइना, रसिया, किर्गिज गणराज्य, तजाकिस्तान, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। आठ कंट्री है, इंपॉर्टेंट, इसको याद रखना है। कभी कभी ऑप्शन में दे देंगे कि जो है इसमें से कौन सा देश एससीओ में शामिल नहीं है, तो इसमें तीन शामिल होंगे, एक शामिल नहीं होगा, तो आपको बताना होगा कौन सा नहीं है। ठीक है, तो कौन कौन से देश शामिल हैं? भारत, पाकिस्तान, चाइना, रसिया, किर्गिज गणराज्य, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान शामिल हैं। ठीक है, now the question number thirty one, जुलाई 2020 में अंतर्राष्ट्रीय जुलाई 2020 में ऑस्ट्रेलिया सरकार की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2019-20 में ऑस्ट्रेलियाई नागरिकता प्राप्त करने वाले सबसे अधिक लोग किस देश के थे? यानी ऑस्ट्रेलियाई नागरिकता प्राप्त करने वाले सबसे जो ज़्यादा लोग थे वो किस कंट्री के थे ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट की रिपोर्ट के अनुसार? The correct answer is option number C, India. ठीक है, अब आप इसमें देख सकते हैं कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट। तो देखिए, ऑस्ट्रेलियाई सांख्यिकी ब्यूरो 2016 की गणना के अनुसार ऑस्ट्रेलिया में छः लाख उन्नीस हज़ार एक सौ चौंसठ लोगों की घोषणा की कि वे जातीय भारतीय वंश के थे। इसमें ऑस्ट्रेलियाई आबादी का लगभग 2.8% शामिल है। ठीक है, अगर 2019-20 की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलियाई नागरिक बनने वाले लोगों की जो संख्या थी कितनी, लगभग कितनी है देख रहे हैं आप, लगभग जो है यहाँ पर दो लाख। तो दो लाख में लगभग जो भारतीयों की जो संख्या है वो अड़तीस हज़ार दो सौ नौ। ठीक है, तो ये सबसे ज़्यादा है। नाउ उसके बाद जो है ब्रिटिश, उसके बाद चीनी है। ठीक है, हाँ तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, अगस्त 2020 में आसियान भारत आर्थिक मंत्री परामर्श बैठक की किस संस्करण का आयोजन हुआ है? The correct answer is option number A, सत्रहवें। ठीक है, कौन से संस्करण है? सत्रहवें संस्करण का। सत्रहवें आसियान भारत आर्थिक मंत्री परामर्श बैठक का आयोजन उनतीस अगस्त 2020 को। बैठक का जो माध्यम है कोरोना को जानते हैं आप, वर्चुअल। ठीक है, बैठक में जो चर्चा हुई कोरोना महामारी के आर्थिक प्रभाव को कम करने के लिए सामूहिक रूप से कार्य करने पर। बैठक में भाग जो है किसने किसने लिया है, तो बैठक में भाग लेने वाले सभी दस आसियान देश। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कौन कौन से जो है आसियान कंट्री हैं देख सकते हैं आप। Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। ठीक है, तो सभी जो है 10 देशों के जो है व्यापार मंत्रियों ने जो है वो बैठक में भाग लिया था। अगर इंडिया की बात की जाए तो इंडिया के कौन? केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री, रेल मंत्री पीयूष गोयल तथा वियतनाम के उद्योग एवं व्यापार मंत्री त्रान तुआन आन द्वारा जो है इसकी सह अध्यक्षता की गई थी। ठीक है, now the question number 33, सितंबर 2020 में वर्चुअल रूप से आयोजित ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की पांचवी बैठक की अध्यक्षता किस देश के द्वारा की गई? The correct answer is option number C, Russia. ठीक है, आयोजन की तिथि 3 सितंबर 2020, अध्यक्षता किसके द्वारा? रसिया के द्वारा। भारत की ओर से बैठक में भाग किसने लिया? इंपॉर्टेंट बात होती है, ये है प्रहलाद सिंह पटेल, जो कि केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं। ठीक है, बैठक में जो चर्चा हुई ये देखिए क्या क्या चर्चाएं हुई हैं। ब्रिक्स देशों में सांस्कृतिक क्षेत्र पर महामारी की स्थिति के प्रभाव पर ब्रिक्स सदस्य के जो देश हैं, तो देखिए इसमें जो इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो बैठक हुई है वो उसकी अध्यक्षता रसिया, रसिया के द्वारा की गई है। और ये इसमें भी पूछा जाएगा कि भारत की ओर से जो हिस्सा लिया गया था वो किसके द्वारा था, तो वो कौन थे? तो वो प्रहलाद, प्रहलाद सिंह पटेल थे। ये बात इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और इसमें इंपॉर्टेंट बात ये है कि ब्रिक्स देशों के नाम, ब्रिक्स से आप समझ रहे हैं वी आर आई, ठीक है, ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगले संस्करण की अध्यक्षता जो होगी वो भारत के द्वारा की जाएगी। ठीक है, वर्ष 2021 में। Now the question number 34, question number 34, अगस्त 2020 में संयुक्त राष्ट्र के महासचिव, तो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? एंटोनियो, एंटोनियो गुटरेस द्वारा जारी वक्तव्य के अनुसार कोरोना महामारी के कारण वर्ष के प्रथम 5 महीने दैट इज जनवरी से मई में वैश्विक पर्यटन को कितने बिलियन अमेरिकी डॉलर का नुकसान हुआ है? ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। व्हाट इज करेक्ट आंसर? कितने बिलियन अमेरिकी डॉलर का नुकसान हुआ है? तो गाइस जो इसका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, 320 बिलियन अमेरिकी डॉलर। ठीक है, चलते हैं आप इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि वर्ष 2019 में वैश्विक व्यापार में पर्यटन का जो हिस्सा कितना है, तो 7%। ठीक है, और जो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटरेस। ठीक है, now the question number 35, 10 अगस्त 2020 को किस देश के प्रधानमंत्री ने सरकार विरोधी जन प्रदर्शन के कारण अपने पद से इस्तीफा दे दिया? The correct answer is option number A, Lebanon.
लेबनान के प्रधानमंत्री कौन है? तो ये हसन दियाब, ठीक है, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने वाले प्रधानमंत्री कौन? हसन दियाब। कारण क्या बताया गया है इस्तीफा देने का? कारण यह है कि 4 अगस्त 2020 को लेबनान की राजधानी बेरूत, तो आप ये भी ध्यान रखना है कि लेबनान की जो राजधानी वो कौन सी है? बेरूत है। बेरूत के बंदरगाह पर भीषण विस्फोट के कारण सरकार विरोधी प्रदर्शन हुआ, उसके कारण इन्होंने जो है अपना रिजाइन कर दिया। Now the question number 36, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका में भारतीय मूल की इस महिला सेनेटर, ठीक है, ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर 36 पूछा जा रहा है कि भारतीय मूल की कौन सी जो महिला हैं जिनको सेनेटर को डेमोक्रेटिक पार्टी की ओर से उपराष्ट्रपति पद का जो है उम्मीदवार बनाया गया है, ठीक है, जो कि अब उपराष्ट्रपति भी बन चुकी वहाँ की। तो ये है आपके option number A Kamala Harris, ठीक है, वहाँ का जो है चुनाव भी हो चुका है, ठीक है, तो कमला हैरिस जो है वहाँ के उपराष्ट्रपति जो है बनाई गई हैं, जो कि ये भारतीय मूल की हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट बात है ये, ठीक है। तो ये किस पार्टी से संबंधित ये याद रखना है, और ये भारतीय मूल की है, इनका नाम है कमला हैरिस, ठीक है, डेमोक्रेटिक पार्टी से संबंधित है। Now the question number 37, अगस्त 2020 में बेलारूस के राष्ट्रपति चुनाव में अलेक्जेंडर लुकाशेंको को जीत हासिल हुई। वे लगातार कितनी बार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं? The correct answer is option number A, छठी बार, ठीक है, लगातार छः बारी, ठीक है। अलेक्जेंडर लगातार जो है छः बार जो है राष्ट्रपति बेलारूस के चुने गए हैं। और प्राप्त वोट प्रतिशत की अगर बात की जाए, देखिए ये सारी चीज़ें इतनी तो इंपॉर्टेंट नहीं है। बेलारूस क्या है? तो ये एक यूरोपीय कंट्री है, ठीक है, बेलारूस जो है एक यूरोपियन कंट्री है और इनका जो नाम है वो याद रखना है। और दूसरा जो है ये कितनी बारी चुने जा चुके हैं और किस राष्ट्र से संबंधित है, तो बेलारूस के राष्ट्रपति हैं, नाम क्या है? अलेक्जेंडर लुकाशेंको, ठीक है, छठी बार जीते हैं, that's it. Now the question number 38, Bharat ASEAN मंत्रिस्तरीय बैठक 2020 वर्चुअल माध्यम से कब संपन्न हुई? What is correct answer? The correct answer is option number A, 12 सितंबर, ठीक है। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि भारत की तरफ से जो अध्यक्षता किसने की थी? तो विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा की गई थी। अध्यक्षता किसने की थी? तो थाईलैंड के उप प्रधानमंत्री तथा डॉन प्रमोद विनवी, ठीक है, कौन? प्रमोद विनय, जो कि विदेश मंत्री हैं थाईलैंड के। तो थाईलैंड के उप प्रधानमंत्री और वहाँ के विदेश मंत्री और 10 आसियान 10 सदस्यों के द्वारा जो है ये जो वहाँ के 10 आसियान कंट्री हैं उनके विदेश मंत्री इसमें शामिल हुए थे, इनकी अध्यक्षता जो है की गई थी, ठीक है। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि भारत की तरफ से किसने जो है वो भाग लिया था? तो ये थे विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर, ठीक है। और इसमें इंपॉर्टेंट बात और ये है कि भारत कार्य योजना जो कि 2016-20 की समीक्षा तथा नई आसियान भारत कार्य योजना जो है कब से कब तक है? 2021 से 25 है। ना तो क्वेश्चन नंबर 39, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने किस महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित किया है? Most important question, W H O के द्वारा कौन से महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित किया गया है? द करेक्ट आंसर इज आपका जो ये अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है। अफ्रीका महाद्वीप को डब्ल्यू एच ओ ने पूर्ण रूप से जो है वो पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। अब इसमें दो इंपॉर्टेंट बात क्या है कि भारत की स्थिति की अगर बात की जाए तो 27 मार्च 2014 से जो है ये पोलियो मुक्त है, ठीक है। देखो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार बताया जा रहा है कि जब किसी देश में 4 वर्ष तक पोलियो का कोई नया मामला सामने नहीं आता है तब उसे जो है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा पोलियो मुक्त घोषित जो है वो कर दिया जाता है, ठीक है। देखिए वैश्विक पोलियो उन्मूलन पहल की अगर बात की जाए तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा वर्ष 1988 में प्रारंभ किया गया था। पोलियो की अगर बात की जाए तो पोलियो एक विषाणुजन्य रोग है, ठीक है, विषाणुजन्य रोग है जो अधिकांशतः बच्चों को होता है, ठीक है। ना तो क्वेश्चन नंबर 40, 4 सितंबर 2020 को संपन्न अमेरिका भारत सामरिक साझेदारी फोरम के तीसरे वार्षिक नेतृत्व शिखर का जो थीम थी वो क्या थी? The correct answer is option number A, US India navigating new challenges. Now the question number, अब देखिए यहाँ पर U S I S P F क्या है, तो ये एक गैर लाभकारी संगठन। देखिए ऐसे क्वेश्चन जो है यूपीएससी में पूछे जाते हैं, ठीक है। वनडे एग्जाम में ये इतने क्वेश्चन जो है डीपली नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। अब इतना याद रख सकते हैं कि जो आपका U S I S P F है इसका पूर्ण रूप क्या है, तो U S India strategic partnership forum. Now the question number 41 and last question है, ठीक है। तुर्की और किस देश के मध्य में भूमध्य सागर में तेल और गैस भंडारों पर दावों को लेकर विगत कुछ महीनों से विवाद चल रहा है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The correct answer is option number B, Greece, ठीक है। कौन सी कंट्री के बीच में? ग्रीस। देखिए तुर्की और ग्रीस के मध्य जो तनाव चल रहा है, तनाव का मुख्य कारण पूर्वी भूमध्य सागर में तेल और गैस भंडारों पर दोनों देशों का दावा। तेल और गैस भंडार जो मिला है क्रीट द्वीप साइप्रस के पास, जो कि विवादित जल क्षेत्र है। विवाद में ग्रीस के साथ जो देश है वो फ्रांस, यूएई, इटली, साइप्रस, मिस्र और इजराइल। विवाद में मध्यस्थता की कोशिश जो कर रहा है वो कौन सा देश है? ये जर्मनी और नाटो महासचिव द्वारा, ठीक है।
विवाद जो बढ़ा है वो तुर्की द्वारा विविध क्षेत्रों में ड्रिलिंग करने पर जो है ये तनाव जो है दोनों कंट्रियों के बीच जो है हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों हमने जो है अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम के महत्वपूर्ण जो इकतालीस क्वेश्चन किए Part 1 Part 2 को मिला करके, ठीक है। तो दोनों का जो PDF है हमारी Telegram channel को जो डिस्क्रिप्शन लिंक में दी गई है, आप वहां जा कर के अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम की पूरा जो है PDF आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। आप जो है वहां से डाउनलोड करके अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अगर हमारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। और साथ ही साथ ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का अपडेट्स आप सभी को सबसे पहले प्राप्त हो। Thank you.